नमस्कार मित्रों, मैं Rajeev Ranjan Prasad. क्या आप निनानबे के फेर में फंसे हैं? यह मुहावरा ही सही परंतु संपूर्ण दर्शन है जिसका उद्भव होता है मोक्षपट्ट से। जीवन और मृत्यु का यह चक्र निनानबे के फेर में फंसा हुआ है और साधक की चाह तो मोक्ष पाने की। साधक श्रम करता है, अपने लक्ष्य तक पहुँच भी जाता है, आत्मा को परमात्मा में विलीन होने का समय आ ही गया है, परंतु एक बाधा पुनः जीवन भर के श्रम को, संचित पुण्य को नष्ट कर वहीं पहुँचा देती है जहाँ से उद्भव हुआ था। आप सोच रहे होंगे कि मैं ज्ञान, दर्शन और अध्यात्म से जुड़ी बड़ी-बड़ी बातें करने जा रहा हूँ, लेकिन ठहरिए, ऐसा कुछ भी नहीं। चर्चा करते हैं एक ऐसे खेल की जिसका उद्भव भारत में हुआ और प्रसार विश्व भर में। एक ऐसा खेल जो खेल खेल में जीवन मरण आत्मा परमात्मा के गूढ़ रहस्यों की परतें खोल देता है। हाँ, मोक्षपट्ट ही वह भारतीय खेल है जिसे आज की पीढ़ी सांप सीढ़ी के नाम से जानती है। इस खेल के कुछ अन्य पुराने नाम मोक्षपटामु, मोक्ष्यपातं, परमपद सोपान पट्ट, लीला अथवा ज्ञान चौपड़ भी रहे हैं। भारत में इस खेल को द्वितीय शताब्दी ईसा पूर्व से खेले जाने के साक्ष्य मिलते हैं। वहीं यह अवधारणा भी है कि तेरहवीं शताब्दी में संत कवि ज्ञानेश्वर 1275 से 1296 ईस्वी ने इस खेल को बनाया था। प्राचीन जैन मंडलों द्वारा भी इस खेल के प्रारूप निर्मित किए जाने के उल्लेख मिलते हैं। उत्पत्ति जहाँ से भी हुई हो, गर्व की बात यह कि विशुद्ध देशज खेल है मोक्षपट्ट, जिसकी नकल कर भारतीय ज्ञान, विज्ञान, साहित्य और पुरातत्व के सबसे बड़े डकैत अंग्रेज अपने साथ ले गए और घटिया बदलाव के साथ स्नेक एंड लैडर्स के रूप में पूरी दुनिया को और वापस हम भारतीयों को भी परोस दिया। गैर जरूरी बदलावों के साथ अमेरिका में इस खेल की नकल शूट एंड लैडर्स नाम से हुई। हम भारतीय मोक्षपट्ट को तो नहीं जानते, लेकिन चाव से सांप सीढ़ी खेलते हुए यह समझते ही नहीं कि अब इस खेल का थोथा थोथा ही रह गया है, सार सार तो उड़ा दिया गया। अब एक से सौ अंक के डब्बे रह गए हैं, जिनमें कुछ सीढ़ियाँ जो आपकी गोटी को ऊपर पहुंचाती हैं, कुछ सांप जो आपकी गोटी को नीचे लाते हैं, और लक्ष्य है सौ अंक वाला डब्बा जिसकी गोटी यहाँ पहले पहुँच गई वह जीत गया।
सांप सीढ़ी का खेल वह सरल उदाहरण है जो बताता है कि अंग्रेजों ने कैसे हमारे मूल को नष्ट किया, ज्ञान विज्ञान को तोड़ा मरोड़ा, उसकी नकली कॉपी लेकर मॉडर्न साइंस के अगुआ बने इतराते रहते हैं। कैसे नष्ट किया गया पुरातन, तो समझें कि कैसे और क्या मिटाया गया मोक्षपट्ट से। मोक्षपट्ट के सभी सौ खानों में समझने समझाने के लिए कुछ न कुछ विद्यमान था। आपकी गोटी जिस खाने में पहुंचती वहां तक आपकी यात्रा की समझ विकसित करने के लिए कुछ निहितार्थ बनाए गए थे। उदाहरण के लिए जहां से खेल आरंभ होता वह पहला घर जन्म का था। बिल्कुल कोरा विकार रहित व्यक्ति अब अपने कर्मों के साथ जीवन यात्रा में बढ़ चला है और इस कड़ी में आगे बढ़ते हुए खेल द्वारा जो खाने रचे गए हैं, अंकों के साथ उनके नाम भी थे। इनमें अनेक खाने मानवीय भावनाओं के हैं जो कर्म को प्रभावित करते हैं, जैसे क्रोध, लोभ, मोह, हर्ष, शोक आदि। कतिपय अनुभूतियां हैं जैसे स्पर्श, गंध, रस आदि। जीवन यापन के मार्ग की अनेक साथी और बाधाएं हैं, जैसे सद्बुद्धि, दुर्बुद्धि, धर्म, अधर्म, हिंसा, भक्ति, अविद्या, सुविद्या आदि। सृष्टि और उसके पांचों तत्व हैं। गंगा, यमुना और सरस्वती नदियां हैं। इसके अतिरिक्त खेल के अनेक खाने मानवीय कर्म के विभेद हैं, जैसे दान, तपस्या, ज्ञान, प्रकृति, माया आदि। खिलाड़ी अनेक ऐसे लोक परलोक पर रुककर उनका ज्ञान प्राप्त करता है जो पहले मोटी मोटी पुस्तकों के भीतर कैद थी, जैसे अंतरिक्ष, स्वर्ग, नर्क, गंधर्व लोक, नागलोक, शिवलोक, वैकुंठ लोक, ब्रह्मलोक आदि। और अंतिम घर था मोक्ष, जहां सभी विकारों से हीन व्यक्ति ही पहुंच सकता था। स्नेक एंड लैडर के सभी सांप और सीढ़ियां नकलची अंग्रेजों ने बस जीत और हार के दृष्टिकोण से बनाए। उनमें शिक्षा क्या थी, ज्ञान कहां था? जबकि मोक्ष पट्ट खेल में खिलाड़ी को ऊपर ले जाती सीढ़ियों वाले खाने क्रमशः आस्था, विश्वास, उदारता, ज्ञान और वैराग्य के परिचायक थे। खिलाड़ी जानता था कि जिसके पास ये गुण है वह उत्थान को प्राप्त करेगा। इसके अतिरिक्त जिन खानों में सांप हैं वे क्रमिकता से अवमानना, अहंकार, अश्लीलता, चोरी, असत्य, मदिरा, उधार, हत्या, क्रोध, लोभ, अहंकार और वासना के हुआ करते थे। इनसे बच निकले तभी सौवे खाने में पहुंचकर मोक्ष की अथवा विजय की प्राप्ति हो सकती थी।
जन्म से मोक्ष तक की इस यात्रा में ध्यान दें कि उत्थान के अवसर और सीढ़ियाँ सीमित हैं, जबकि पतन और नीचे ले जाने के लिए उपलब्ध सर्प अत्यधिक मात्रा में। जैसे जैसे खिलाड़ी उत्थान प्राप्त करता है, वह जानता है कि उसे नीचे ले जाने वाले सांप अनेक हैं जिनसे बचकर वह आगे बढ़े, तभी लक्ष्य को पा सकता है। अंठानवेवें घर पर खड़ा खिलाड़ी दो अंक पाते ही विजेता होगा, लेकिन उससे पहले आखिरी सांप जो वासना का है उससे बचकर निकलना होगा। आप कितनी भी ऊंचाई पर हो, कुछ भी हासिल किया हो, आपकी वासना आपको पतन के गर्त में पहुँचा सकती है। भारतीय ज्ञान अपार है, उसको प्रदान करने का तरीका भी अनूठा, लेकिन खिलजियों से लेकर अंग्रेजों तक ने यह सब कुछ क्रमिकता से और साजिश के तहत नष्ट किया है। एक खेल के साथ इतना बड़ा षड्यंत्र हो सकता है तो सोचिए हजारों साल की संचित पांडुलिपियों और भारतीय ज्ञान विज्ञान के साथ इन साम्राज्यवादियों ने क्या किया है, इसे समझने की दृष्टि तो विकसित कीजिए। मित्रों, आज इतना ही। फिर मिलता हूँ ऐसी ही किसी कहानी के साथ। अगर आपको मेरा ये चैनल पसंद आ रहा है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें। आप इस कहानी को लाइक या शेयर भी कर सकते हैं। नमस्कार।